हाँ जी, good evening class, good evening. कैसे हो आप सभी? होप आप लोग मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे और आप लोग की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। मैं हूं Ajay Jain, आपके लिए एक मस्त जबरदस्त क्लास लेके आ गया जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल, कैसे हो आप सभी, कैसे हो? गुड इवनिंग, राम राम जी, राम राम बच्चों, राम राम, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सभी? मस्त जबरदस्त। हाँ जी बिल्कुल, मिस एंजल जी गुड इवनिंग बच्चे, हर्ष रेसलर जी राम राम जी बच्चों, राम राम, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सभी? अगर आप लोगों ने ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसमें premium study material, current affair, job alerts, daily quiz, subject wise quiz, magazine, power capsule, everything मिलेगा आपको, है ना। अगर आपने इस ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो जल्दी से डाउनलोड का प्ले स्टोर में जाइए और डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि बहुत अच्छी ऐप है आप लोग के लिए, फ्री कंटेंट काफ़ी है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल चैनल का सब्सक्राइब बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। और ये आगे आपके लिए पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन कहता है, कहता है to create a copy of files in, to create a copy files in the event of system failure you create a. हाँ जी नमस्ते जी, नमस्ते बच्चों। कहता है सिस्टम विफलता की स्थिति में प्रतिलिपि फाइलों बनाने के लिए आप एक डैश बनाते हैं। हाँ जी, क्या बनाते हैं बच्चों? सिस्टम विफलता की स्थिति में प्रतिलिपि फाइलों बनाने के लिए आप डैश बनाते हैं। क्या बनाते हैं बच्चों? फायरवॉल बनाते हैं, रिडंडेंसी, बैकअप या रिस्टोर फाइल। हाँ जी, तो सिस्टम की विफलता की स्थिति में प्रतिलिपि फाइल बनाने के लिए आप एक बनाते हैं, क्या बनाते हैं बच्चों? फायरवॉल बनाते हैं, रिडंडेंसी, बैकअप फाइल या रिस्टोर फाइल। तो क्या बनाते हैं बच्चों? बैकअप बनाते हैं कि हमारा सिस्टम विफल ना हो, सिस्टम हमारा प्रॉपर काम करता रहे, तो हम उसके क्या बनाते हैं? बैकअप बनाते हैं। क्यों? क्योंकि काफ़ी बार आपने देखा है हार्ड डिस्क फेल होगी, है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम काम नहीं कर रहा, ऑपरेटिंग सिस्टम खराब हो गया, तो इसके लिए हम लोग क्या क्रिएट कर करते हैं बच्चों? बैकअप क्रिएट करते हैं। क्या क्रिएट करते हैं प्यारे बच्चों? हम लोग बैकअप को क्रिएट करते हैं। बिल्कुल, तो कहना backup is the activity of copying files और database so that they will be preserved in ease of equipment failure and of other catastrophe. बिल्कुल, जो बैकअप है बच्चों वो आपके फाइल्स, आपके डेटाबेस को क्या करता है, संरक्षित करके रखता है कि आपका जो डेटाबेस है, फाइल है, वो लॉस ना हो सके, है ना। तो हम उसके लिए क्या बनाते हैं बच्चों? बैकअप क्रिएट करते हैं। नेक्स्ट आता है which of the following is not a TCL command. को इनमें से कौन सी हमारे पास ट्रांजैक्शन कंट्रोल कमांड नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा TCL transaction control language command नहीं है?
हाँ जी, कौन सा टीसीएल कमांड नहीं है बच्चों हमारे पास? कमिट आएगा, सेव पॉइंट, रिवोक या रोल बैक। कौन सा हमारे पास टीसीएस का टीसीएल कमांड नहीं है? टीसीएल होता है ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज। तो बच्चे ये एसक्यूएल की टाइप है। किसकी टाइप है बच्चों? एसक्यूएल की टाइप है। देखो एसक्यूएल की कौन कौन सी टाइप रहती है हमारे पास? हाँ जी, एसक्यूएल की कौन कौन सी टाइप रहती है बच्चों हमारे पास? डीडीएल रहती है, है ना, डीएमएल रहती है, डीसीएल रहती है और टीसीएल रहती है। ये सभी क्या है बच्चों? एसक्यूएल की कमांड्स हैं, है ना। तो इसमें से बच्चों हमारी टीसीएल कमांड कौन सी नहीं है? That is a revoke command आएगी, जो टीसीएल में नहीं आती, that is the revoke. तो रिवोक किसमें आती है बच्चों? डीसीएल में आती है। रिवोक कमांड किसमें आती है आपके पास? डीसीएल में आती है। देखो हमारे पास कमिट कमांड क्या काम करती है? It is use to save the transaction in the database. ये ट्रांजैक्शन को सेव करने के लिए, अगर आपने डाटाबेस में कुछ सेव करना है, कोई चेंजेस किया, उसको परमानेंट सेव करना है डेटाबेस में, then हम कौन सी कमांड लगाते हैं? कमिट कमांड लगाते हैं। Roll back, roll back command क्या काम करती है बच्चों? अगर आपने कोई चीज़ अंडू करनी है, रिवर्स करना है, कोई एक्शन परफॉर्म किया डेटाबेस पे, आपने क्या करना है? रिवर्स करना है, अंडू करना है, then हम रोल बैक कमांड लगाते हैं। It is use to restore the database to that state which as last committed. बिल्कुल आपने क्या किया, रोल बैक करना, रिस्टोर करना, जो कमांड लगाई है उसको रिवर्ट करना, that is the roll back command. Next है save point. Save point the changes done till the save point unchanged and all the transaction after the save point will be uh, roll backed. बिल्कुल सेव पॉइंट क्या लगाते हैं बच्चे कि हम एक निशानी रख लेते हैं कि यहाँ तक तो डेटा हमारा सेव है, उसके बाद डेटा सेव नहीं है, है ना, उसके बाद हम रोल बैक नहीं कर सकते। तो उसके बाद क्या चीज़ आएगी बच्चों हमारे पास? सेव पॉइंट लगाते हैं, एक तरह के लेबलिंग के लिए यूज़ करते हैं। किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं प्यारे बच्चों? इसको लेबलिंग के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आ गया which of the following is a true about hub. हाँ जी, हब के रिगार्डिंग ट्रू क्या है? हब के बारे में निम्न लिखा कौन सा सत्य है? बिल्कुल हब के बारे में कौन सा सत्य है बच्चों? A hub simply acts as a connector of nodes. एक हब है जो एक्ट करता है किसके? कनेक्टर ऑफ नोड्स के। A hub transmits the message to the desired destination only. Hub क्या करता है बच्चों? ट्रांसमिट करता है मैसेज को डेस्टिनेशन पे। यहाँ आगे आगे करता है बच्चों, ये हब do broadcasting. Hub क्या करता है बच्चों हमारे पास? ब्रॉडकास्टिंग करता है। या हम कह सकते हैं कि है hub works at a session layer of the OSI model. जो हब है बच्चे वो सेशन लेयर पे काम करता है किसके? ओएसआई मॉडल की। हाँ जी, हब के रिगार्डिंग ट्रू क्या है बच्चों? हब के रिगार्डिंग ट्रू क्या है? बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए। आशीष अलवर जी कहते हैं सर नाइस क्लास। बिल्कुल बच्चों, तो हब के रिगार्डिंग ट्रू क्या है बच्चों? जो भी बच्चा है सभी रिप्लाई करें प्लीज। हाँ जी, जल्दी जल्दी रिप्लाई करें बच्चों। हब के बारे में निम्न लिखा कौन सा सत्य है? तो क्या सत्य है बच्चों हमारे पास? ये hub Do broadcasting. Hub क्या करता है बच्चों? ब्रॉडकास्ट करता है। क्या करता है प्यारे बच्चों? हब ब्रॉडकास्ट करता है। मींस क्या है कि जैसे कंप्यूटर्स हैं, ये कनेक्टेड हैं किसके साथ? मेन हब के साथ कनेक्टेड है। कंप्यूटर कनेक्टेड है मेन हब के साथ कनेक्टेड है, और हब क्या करता है बच्चों? ब्रॉडकास्ट करते हैं, सभी को डेटा भेज देता है। क्या भेजता है? सभी को डेटा भेज देता है, ब्रॉडकास्टिंग करता है। कौन करता है प्यारे बच्चों? ये हब करता है। देखो हब क्या करता है बच्चों? ये सभी को डेटा भेज देता है। हब क्या करता है बच्चों? सभी को डेटा भेज देता है। That is hub. Hub do broadcasting. Hub क्या करता है प्यारे बच्चों? ब्रॉडकास्ट करता है। हाँ जी, नेक्स्ट है which transmission media provides the highest transmission speed in a network. हाँ जी, तो कौन सा ट्रांसमिशन मीडिया किसी नेटवर्क में उच्चतम ट्रांसमिशन गति प्रदान करता है? हाँ जी, कौन सा ट्रांसमिशन मीडिया किसी नेटवर्क में उच्चतम ट्रांसमिशन गति प्रदान करता है? कहते क्या, which transmission media provides the highest transmission speed in a network. बिल्कुल, कौन सा जो ट्रांसमिशन मीडियम है, मीडिया है हाईएस्ट ट्रांसमिशन स्पीड प्रोवाइड करता है नेटवर्क में। तो ऑप्शन है coaxial cable, twisted pair cable, optical fibre cable या इलेक्ट्रिकल केबल। हाँ जी, कौन सा जो ट्रांसमिशन मीडिया है किसी नेटवर्क में उच्चतम ट्रांसमिशन गति प्रदान करता है? कौन सा बच्चों? Coaxial cable, twisted pair cable, optical fibre cable या हमारे पास इलेक्ट्रिकल केबल। बिल्कुल, हाँ जी, गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग नहीं मैम, अभी गुड इवनिंग हो गई है, गुड इवनिंग हो गई है। तो बच्चों कौन सा ट्रांसमिशन मीडिया, तो आंसर आएगा हमारे पास सी आएगा, बिल्कुल ऑप्टिकल फाइबर। कौन सा बच्चों? ऑप्टिकल फाइबर है जो वो क्या करता है कि आपका हाईएस्ट स्पीड ट्रांसमिशन प्रोवाइड करता है। एक ऑप्टिकल फाइबर केबल होती है जिसमें डाटा हाईएस्ट स्पीड से ट्रांसमिट होता है, है ना। नेक्स्ट आ गया बच्चे हमारे पास, कहते हैं by which of the following statements we can undo all the updates performed on the transaction. बिल्कुल, निम्न लिखे में से किस कथन द्वारा हम लेन देन पर किए गए सभी अपडेट को पूर्ववत कर सकते हैं? हाँ जी, मैंने अभी बताया था ना पीछे, तो आपको कमांड याद होगी। हाँ जी, तो कौन से बच्चे निम्न लिखे में से किस कथन द्वारा हम लेन देन पर किए गए सभी अपडेट को पूर्ववत कर सकते हैं? तो कौन सा बच्चों, अंडू, कमिट, रोल बैक या रिप्लेस? हाँ जी, कौन सा बच्चों जिसमें हम क्या कर सकते हैं, किसी को अंडू कर सकते हैं, अपडेट्स को जो चेंजेस किए हैं उसको हम रिवर्ट कर सकते हैं, किसके through? Undo, commit, roll back या रिप्लेस। तो कौन सा बच्चों जिसके थ्रू हम अंडू कर सकते हैं, दैट इज रोल बैक। कौन से बच्चों? Roll back command. Roll back command के थ्रू क्या कर सकते हैं हम, किसी चेंजेस को रिवर्ट कर सकते हैं। कोई अपने अपडेशन किया, कोई चेंजेस किए तो हम उसको रिवर्ट कर सकते हैं, कौन से थ्रू? रोल बैक कमांड के थ्रू।
बिल्कुल। नेक्स्ट है terminator requires in which of the following network topology. निम्नलिखित में से किस नेटवर्क टोपोलॉजी में टर्मिनेटर की आवश्यकता होती है? हाँ जी, निम्नलिखित में से किस नेटवर्क टोपोलॉजी में टर्मिनेटर की आवश्यकता होती है? तो कौन सा बच्चों, mesh topology, ring topology, bus topology या हमारे पास स्टार टोपोलॉजी। बिल्कुल, टर्मिनेटर की आवश्यकता किस नेटवर्क टोपोलॉजी में रहती है? Mesh topology, ring topology, bus topology या हमारे पास स्टार टोपोलॉजी है। बिल्कुल, सभी का आंसर आना चाहिए बच्चों, सभी का आंसर आना चाहिए। हाँ जी बिल्कुल, terminator requires in which of the following topology. तो टर्मिनेटर की जो हमारे पास किस टोपोलॉजी में आवश्यकता होती है बच्चों, दैट इज बस टोपोलॉजी। कौन सी टोपोलॉजी में होती है बच्चों हमारे पास? बस टोपोलॉजी में। टर्मिनेटर का क्या मीनिंग है बच्चों? टर्मिनेटर का मीनिंग देखो क्या है। बस टोपोलॉजी में क्या है कि सिंगल वायर है, देखो ये सिंगल वायर जा रही है ना, इसके थ्रू कनेक्टेड है कंप्यूटर। अब इस वायर को, इसके वायर के जो एंड है उसको हमने क्लोज तो करना होगा, जो वायर के एंड्स हैं उसको हमें क्या करना होगा, क्लोज तो करना होगा। तो हम क्या लगाएंगे बच्चों, टर्मिनेटर्स लगाएंगे। इन वायर्स के एंड को हमें क्लोज करना होगा, तो क्या लगाएंगे बच्चों हम लोग, टर्मिनेटर लगाएंगे। बिल्कुल, टर्मिनेटर क्या होगा, इन वायर्स के एंड्स को क्या करेगा बच्चों, क्लोज करेगा। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट है bitmap images are made up of. हाँ जी, बिटमैप छवियां डैश से बनी होती हैं। हाँ जी, बिटमैप छवियां किससे बनी थी बच्चों, लाइंस, वेक्टर्स, पार्टिकल्स या पिक्सल्स। बिल्कुल बच्चों, तो बिटमैप छवियां डैश से बनी होती हैं। किससे बनी होती है बच्चों, लाइंस, वेक्टर्स, पार्टिकल्स या पिक्सल्स से। बिल्कुल, सभी का आंसर आना चाहिए। सर सैप क्या होता है? सैप कहाँ पढ़ा बच्चे आपने? सैप, क्योंकि सैप ऐसे नहीं होता, कोई कोई चीज तो होती है आप लोग की। सैप किस चीज से रिलेटेड पूछ रहे हो, सैप क्या होता है? हाँ जी, bitmap images are made up of. Bitmap images किससे बनी होती हैं बच्चों, लाइंस, वेक्टर्स, पार्टिकल्स या पिक्सल से। तो बिटमैप इमेजेस हमेशा किससे बनती है बच्चों, पिक्सल से बनती है। कोई भी इमेज है बच्चों किससे बनती है, वो पिक्सल से बनती है। किससे बनती है पहले बच्चों, पिक्सल से बनती है। बिल्कुल छोटे छोटे पिक्सल से बनती है। जो इमेज है वो किससे बनती है पहले बच्चों, छोटे छोटे पिक्सल से बनती है। हाँ जी, bitmap images also called a raster graphics created from rows of different coloured pixels that together form an image. बिल्कुल, जो क्या करते हैं बच्चे, एक इमेज बनाते हैं। बिटमैप इमेजेस आपकी छोटे छोटे पिक्सल से आपके पास बनी होती हैं।
नेक्स्ट है बच्चे हमारे पास द रोबोट, कौन सा robot is the homemade officially intelligent multilingual social and educational human robot made up of a waste material developed by Dinesh Kunwar Patel in KV Kendriya Vidyalaya, computer science teacher from Mumbai. बिल्कुल एक टीचर था, किसका नाम था? दिनेश कुंवर पटेल। इसने वेस्ट मटेरियल से क्या बनाया था? रोबोट बनाया था। गुड इवनिंग बच्चों, नमस्ते जी, गुड इवनिंग। तो इसने वेस्ट मटेरियल से क्या बनाया बच्चों? रोबोट बनाया। वो मल्टीलैंग्वेज था, नियर अबाउट चालीस के आसपास उसे भाषाएं आती थी, है ना। और क्या था वो बच्चों को पढ़ाता था। किससे बना था वो? वेस्ट मटेरियल से बना था, बच्चों को पढ़ाता था। तो उस रोबोट का क्या नाम है? शालू, रश्मि, मानव, सोफिया या नन ऑफ द वब। बिल्कुल उस रोबोट का क्या नाम है जो क्या पढ़ाता था बच्चों? मल्टी लैंग्वेज था, बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में वो एजुके क्या मतलब एजुकेशन इंस्टीट्यूट में पढ़ाता है वो, है ना। तो उस रोबोट का क्या नाम है? तो ऑप्शन है बच्चों हमारे पास, गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। तो ऑप्शन है बच्चों शालू, रश्मि, मानव, सोफिया या नन ऑफ दिस। हाँ जी, कौन सा रोबोट है बच्चों जो हमारा किससे बनाता है? हाँ जी नमस्ते जी, नमस्ते बच्चों। तो किससे बनाता है बच्चों? शालू बनाई थी। कौन बनाई थी बच्चों? शालू। बिल्कुल शालू है जो रोबोट, ये वेस्ट मटेरियल से बनी थी, मल्टीलिंगुअल थी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट थी, है ना। तो किससे बनी है बच्चों? ये वेस्ट मटेरियल से बनी है। बिल्कुल ये शालू आ गई हमारे पास, ये वेस्ट मटेरियल से बनी है, मल्टीलिंगुअल है। और ये क्या करती है बच्चों हमारे पास? ये बच्चों को पढ़ाती है, स्कूल में पढ़ाती है बच्चों को। That is a Shalu robot. कौन सी रोबोट बच्चों? शालू रोबोट। नेक्स्ट है walkie talkie is an example of which mode of communication. हाँ जी, वॉकी टॉकी संचार के किस माध्यम का उदाहरण है? बिल्कुल, तो ऑप्शन है सिंप्लेक्स, डुप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स या फुल डुप्लेक्स। हाँ जी, वॉकी टॉकी संचार के किस माध्यम का उदाहरण है? हाँ जी, वॉकी टॉकी जो आपका किस कम्युनिकेशन मोड का उदाहरण है? हाँ जी, संचार के किस मोड का उदाहरण है? तो that is simplex, sorry half duplex. Walkie talkie किस में आता है बच्चों हमारा? हाफ डुप्लेक्स में आता है। जो वॉकी टॉकी कम्युनिकेशन है वो किस में आती है बच्चों? हाफ डुप्लेक्स में आती है, है ना। तो आंसर आएगा बच्चों हाफ डुप्लेक्स। वॉकी टॉकी किस माध्यम का उदाहरण है बच्चों? हाफ डुप्लेक्स का उदाहरण है।
बिल्कुल, हाँ जी। तो बच्चों क्या है, typically half duplex communication system is a walkie talkie. Walkie talkie क्या है बच्चों कि, कि हाफ डुप्लेक्स मीडियम का उदाहरण है हमारे पास, है ना। चलो आगे चलते हैं बच्चों, हम, हम, अब हमारे पास नेक्स्ट है पर्सनल लॉग्स। पर्सनल लॉग्स और journal entries posted on the web are known as. बिल्कुल जो हमारे पास पर्सनल वेब पर पोस्ट की गई व्यक्तिगत लॉग या जर्नल प्रविष्टियां क्या कहलाती हैं? हाँ जी, वेब पर पोस्ट की तो उसे वेबकास्ट कहते हैं, ब्लॉग्स कहते हैं, एसएमएस या एमएमएस। बिल्कुल बच्चों, पर्सनल लॉग्स और journal entries are posted on the web are known as webcast कहते हैं, ब्लॉग्स कहते हैं, एसएमएस या एमएमएस। बिल्कुल उनको क्या कहा जाता है बच्चों, ब्लॉग्स कहा जाता है। जो हम कोई भी वेबसाइट पे कोई भी कंटेंट पेस्ट करते हैं, कोई भी कंटेंट पोस्ट करते हैं, तो उसको हम किसके नाम से जानते हैं बच्चों, ब्लॉग्स के नाम से जानते हैं। हाँ जी, then a blog which derives from the term web log. जो ब्लॉग वर्ड है वो कहाँ से बना है आपका, वेब लॉग से बना है, है ना। तो क्या है, is a website design to make it easy for user to create entries in chronological order. बिल्कुल एक ऑर्डर में, पर्टिकुलर ऑर्डर में अपने क्या करनी है, एंट्रीज को क्रिएट करना है। Then उसे क्या कहते हैं बच्चों, वेब लॉग कहते हैं, ब्लॉग कहते हैं। नेक्स्ट है which one is the latest version of Android. हाँ जी, एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है? क्या बच्चों, एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है? हाँ जी, which one is the latest version of Android, कौन सा एंड्रॉयड का नवीनतम संस्करण है? हाँ जी, कौन सा बच्चों हमारे पास upside down cake, upside down cake है क्या बच्चों कि जो हमारा लेटेस्ट वर्जन है एंड्रॉयड का, कौन सा बच्चों, अपसाइड डाउन केक। एंड्रॉयड के वर्जन ए से स्टार्ट हुए थे, ए पर आया था अल्फा, बी पर आया हमारे पास बीटा, सी पर आया कप केक, डी पर आया डोनट। तो ऐसे करके हमारे क्या है, ए, ए से स्टार्ट हुए थे, अब कहाँ तक पहुँच गए, यू तक पहुँच गए। देखो M for marshmallow, N for nougat, O for Oreo, P for pie, cones, red velvet, snow cone, tiramisu. तो ऐसे हमारे कहाँ तक पहुँच गए, ये हमारे यू तक पहुँच गए, अप साइड डाउन केक हमारे पास आ गया। नेक्स्ट है what does D stands for in CDMA mobile connection. हाँ जी, मोबाइल कनेक्शन में प्रयुक्त सीडीएमए में डी का अर्थ क्या है?
मोबाइल कनेक्शन में प्रयुक्त सीडीएमए में डी का क्या अर्थ है बच्चों? डिवीजन, डोमेन, डिवाइड या डी? हाँ जी बिल्कुल, मोबाइल कनेक्शन में प्रयुक्त सीडीएमए में डी का क्या अर्थ है? D stand for division, divide, domain, divide या डी? बिल्कुल, मोबाइल कनेक्शन में डी, डी स्टैंड फॉर बच्चों तो आएगा हमारे पास कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस। जो सीडीएमए फ़ोन होते हैं बच्चों, ये आएगा हमारे पास डिवीज़न आएगा। जो सीडीएमए में पहले फ़ोन होते थे, आजकल आप लोग क्या यूज़ करते हो? जीएसएम यूज़ करते हो। आप लोग क्या यूज़ करते हो? GSM. GSM stand for global system for mobile communication. पहले यूज़ करते थे हम सीडीएमए फ़ोन, सीडीएमए मच सिक्योर थे as compare to GSM. CDMA की फुल फॉर्म है हमारे पास कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस। क्या आएगा? Code division multiple access, that is CDMA. हाँ जी, गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। आप लोग अपने सही नाम क्यों नहीं रखते? हाँ जी, just U P S P study times blogs. हाँ जी, तो अच्छे नाम रखा कीजिए यार, जैसे इन्होंने रखा हुआ है, कितना अच्छा नाम है, आशीष अलवर जी, है ना। और भी बच्चे हैं यहाँ पे, ये स्वीटी, अच्छा स्वीटी आपका नाम है कि वैसे ही रखा हुआ है? प्रवीण कौशिक जी, गौरव भारद्वाज, बिल्कुल नाम रखा करिए यार। हाँ जी, तो नेक्स्ट है बच्चों हमारे पास, कहता है which of the following is used by tablet PC to write on the screen. बिल्कुल टैबलेट पीसी द्वारा स्क्रीन पर लिखने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? हाँ जी, टैबलेट पीसी द्वारा स्क्रीन पर लिखने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो किसका उपयोग करते हैं बच्चों? फिंगर का, माउस का, डिजिटाइजर या स्टाइलस? हाँ जी, टैबलेट पीसी द्वारा स्क्रीन पर लिखने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? किसका उपयोग करते हैं बच्चों? फिंगर का, माउस का, डिजिटलाइज का या स्टाइलस का? Sir we believe to hide our identity. अच्छा जी, अब इतने तो पॉपुलर हुए नहीं आप लोग कि आप अपनी आइडेंटिटी हाइड करते हो, है ना। हाँ जी, टैबलेट पीसी पर अगर कुछ लिखना है देन बच्चों हम किस चीज़ का यूज़ करते हैं? स्टाइलस का यूज़ करते हैं। किस चीज़ का यूज़ करते हैं पहले बच्चों? स्टाइलस का यूज़ करते हैं। अगर टैबलेट पीसी पर, टैबलेट है ना, कंप्यूटर है, टैबलेट पीसी है, अगर आपने कुछ लिखना है, क्या लिखना है, कुछ भी लिखना है, तो हम क्या यूज़ करते हैं बच्चों?
किस चीज़ का यूज़ करते हैं हम लोग? स्टाइलस का यूज़ करते हैं। Next, in computing stylus is a small pen shaped instrument whose position on the computer monitor can be detected. बिल्कुल स्टाइलस क्या है बच्चों, हमारा एक पेन शेप्ड इंस्ट्रूमेंट है जिससे क्या होती है कंप्यूटर में हमारी पोजीशन हम डिटेक्ट कर लेते हैं। ये आपका क्या है कि मॉनिटर पे डायरेक्ट लिखता है। बिल्कुल। नेक्स्ट आ गया बेकार सरकार सरकार देव, ये क्या रखा हुआ है भाई आपने नाम? बेकार सरकार सरकार देव। नेक्स्ट आ गया बच्चों, which one is the example of network operating system. हाँ जी, नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम की एग्जांपल क्या है? तो ऑप्शन है बच्चों हमारे पास को, कौन सा नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है, कौन सा? लाइनक्स, यूनिक्स। क्लास है अभी सर की क्लास है, बस जस्ट दो मिनट, हाँ छोड़ रहा हूँ बस। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही है ना। तो आप लोग एक कोड लगा लीजिए, कोड कौन सा, वाई सेवन टू सेवन कोड लगा के आप क्या कर सकते हो, बैच को परचेज कर सकते हो। जिन बच्चों ने अभी तक परचेज नहीं किया तो जल्दी जल्दी बैच को परचेज कर लीजिए। Delhi Police का सिंघम बैच आपका स्टार्ट हो रहा है और उसमें हम कंप्यूटर डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है जी, bye bye, thank you, God bless you. तो आप वाई सेवन टू सेवन कोड लगा लीजिएगा।